मोधी सरकार के ताबूत की आखिरी कील साबित होगी दिल्ली में AICC से नियूक सीधी सिंगरौली संसदिये चेत्र के प्रभारी हरिकेश त्रिपाठी ने पत्रकारवारता में कहा कि 14 दिसंबर को कॉंग्रेस पार्टी की महरोली में जिला सिंगरौली चेत्र से शामिल होंगे पांच हजार कारेकरता सिंगरौली जिला में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी की जन विरोधी नीतियां देश के लिए आत्मगहती साबित हो रही हैं कॉंग्रेस अध्यक्ष श्रीमती सोनिया गांधी के नेत्रतव में 14 दिसंबर को राश्ट्री स्तर पर दिल्ली के रामल बातें माजन मोड स्थित सरकेट हाउस में कॉंग्रेस पाटी द्वारा आयोजित एक पत्रकार वारता में ए आई सीसी से नियो सीधी सिंग रॉली संसदिय चेत्र के प्रभारी हरीकेश्ट रिपाठी ने कहा कि केंदर सरकार की गलत नीतियों से मध्यवर्गे व्यापारिय का जीना मुश्किल हो गया इस समय देश आर्थिक द्रिष्टी से जूज रहा है फिर भी लोगों को विकास के नाम पर सफेद जूट बोल कर गुमराह किया जा रहा है सर क्या आज जो प्रेस कांप्रेंस किया गया क्या इसका उद्देश है अखिर क्यों जो है कॉंगर्स पार्टी आंदोलन के लिए मजबूर है इसका उद्देश है कि 14 दिशंबर को भारत बचाओ वैली जो सोनिया जी की आमाहन पर अदाम नीला मैडान में बने जा रही है उसी तैयारी वैली की तैयारी की उद्देश के लिए जी लिए बैठक बुलाई गई थी और आप सब लोगों से मुखाती वरत कर रहा है और उसके भारत बचाओ इसलिए हो रहा है कि पूरे देश में चारो तरफ किशान परिशान है ब्यापारी बदहाल है नौजवान बेरोजगार है और तमाम सा लोकतंत्र की हत्या हो रही है इसका जीता जागता उदाहरण आपने महाराष्ट में देखा करनाटक में देखा और इसके बाद हरियाना में भी देखा कि उनको लिया जाता है और उसके दूसरे ही दिन उनकी जवानत मन्जूर हो जाती है इन सब सवालातों को लेकर के भारत में पूरे देख में जो एक ऐसा महाल ब्याप्त है जिससे यहां का आम नागरी डरा सहमा है कि नजाने कब कब रात में एक मन की बात होगी परसारण होगा और ये होगा कि आज नूर बंदी कर दी गई पूरे देख में अवाहिया करके भारत बचाओ वान दोलन के दी शुनिया जी ने आवाहन किया है और उच्छी आवाहन को लेकर के ये रैली की तेयारी के सब्सक्रेश करें अब मेरे सिंगरवली के और सिंधी के सभी कारका पूरी तरह से क्यार है यहां से अव्मान के कि पांच जार की कम दूरस्थ हो सब्सक्राइब की तरह से मर्द्रदेश में कॉंगरेस के संगठन को लेकर आए दिन सुखिया मेडिया की बनती है तो किस तरह से कॉंगरेस अपना बचाओ करना चाहते बीजेपी लगाता है हम ले कर रही गी अद्यक्ष तक नहीं बना पाए मर्द्रदेश में बीजेपी हला इसलिए करती है कि उसको केवल हला में ही विस्वास है और हला बोले में उनको विस्वास है और उनका नेटवर्क वो स्वेंग अपना देखें कि वो हम मेरे प्रदेश अध्यच पर बात कर रहे हैं मैं कहे रहा हूं कि भारती जल्ता पार्टी ये तेकर दिये कि राष्ट्री अध्यक्ष आमित्सा एक तरफ गिरिह मंत्री है वो राष्ट्री अध्यच्च और दूसरी तरफ जेपी नड्ड्या को बना दी है आज तक राष्ट्री अध्यच्च नहीं तेकर पाए का अन्व पंदरा साल की सरकार को कमलनाज जी अब दस्ट करके और यहां पर कमलनाज जी अब दस्ट करके हैं